नमस्कार, स्वागत है आप सभी का सुजस सारांश की इस क्लास में। इस क्लास में हम पढ़ते हैं राजस्थान का current affairs, जिसका आधार होता है राजस्थान सरकार की सुजस पत्रिका। शुरुआत करते हैं हेडलाइंस के साथ। सबसे पहली जानकारी है, मुख्य निर्वाचन अधिकारी ने की राजनीतिक प्रतिनिधियों के साथ बैठक और मतदाता सूचियों का विशेष संक्षिप्त पुनरीक्षण कार्यक्रम संपन्न हुआ। आगे जानकारी है, राज्यपाल ने सशस्त्र सेना झंडा दिवस की बधाई दी। राज्य सूचना आयोग ने तीन साल में उनचास हजार प्रकरणों का निस्तारण किया। इसके बाद टीम भावना से मिलते हैं सकारात्मक परिणाम, ये रेरा चेयरपर्सन ने ऐसा कहा है। करणपुर जहां उम्मीदवार अपराध की जानकारी का तीन बार करवाएंगे प्रकाशन और प्रसारण। श्री गंगानगर की करणपुर विधानसभा सीट जहां 5 जनवरी को मतदान होने वाला है, उसके संबंध में ये जानकारी है। रबी फसल का बीमा करवाने की अंतिम तिथि 31 दिसंबर। ये प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना के बारे में जानकारी है। राजस्थान के संबंध में पांच फसलों के लिए जानकारी दी गई है, जो है गेहूं, सरसों, चना, जीरा, तारा मीरा और इसबगोल। सामाजिक सुरक्षा पेंशन योजना 31 दिसंबर तक वार्षिक भौतिक सत्यापन की अंतिम तिथि। और यहाँ है बूंदी, जहाँ लोक अदालत ने कराया पति पत्नी का मिलाप, यानी कि ये लोक अदालत की प्रक्रिया यहाँ जारी है। इसके बाद बेस्ट टूरिज्म विलेज प्रतियोगिता 2024 जो आयोजित की जाएगी, जिसमें स्थानीय ग्राम पंचायत, पंचायत समिति या उस क्षेत्र में जो कार्यरत एनजीओ हैं उनके द्वारा 31 दिसंबर तक आवेदन किया जा सकता है। इसमें 9 अलग-अलग श्रेणियां होंगी और उन 9 श्रेणियों के नाम यहाँ दिए गए हैं। इसके बाद है रणकपुर जवाई बांध महोत्सव, जिसका आयोजन 21 और 22 दिसंबर 2023 को होगा। इंडेक्स हमारा, जिसमें तीन मुख्य जानकारी आज हैं, कौन-कौन सी? सबसे पहले है प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना, दूसरी है बेस्ट टूरिज्म विलेज प्रतियोगिता 2024 और रणकपुर फेस्टिवल 2023। शुरुआत करते हैं प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना से। योजना पुरानी है, प्रारंभ हुई थी 13 जनवरी 2016 को। आज चर्चा में क्यों है? क्योंकि रबी फसल 2023-24 के लिए राज्य स्तर से फसलों का बीमा किए जाने के लिए प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना का नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है। इसके बाद आगे है, इसकी क्रियान्वयन एजेंसी कौन सी है? कृषि एवं किसान कल्याण मंत्रालय भारत सरकार इसका क्रियान्वयन करेगा, जिसका उद्देश्य क्या है? प्राकृतिक आपदाओं, कीट और रोगों के परिणाम स्वरूप अधिसूचित फसल में से किसी की विफलता की स्थिति में किसान को बीमा कवरेज और वित्तीय सहायता दी जा सके। दरअसल एक किसान की फसल का बीमा करने की योजना है। फसल में अगर किसी भी कारण से नुकसान होता है तब वित्तीय सहायता किसान को दी जा सके, इसलिए किसान, प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना प्रारंभ की गई है। अब इसमें जो प्रीमियम की दर है उसमें किसान को बहुत कम राशि ही देनी होती है, बाकी की जो राशि का भुगतान है वो सरकार द्वारा किया जाता है। अब किस फसल के लिए किसान को कितनी प्रीमियम राशि देनी होती है जैसे कि खरीफ की जो भी फसलें हैं इनके लिए कुल प्रीमियम राशि का दो प्रतिशत किसान द्वारा वहन किया जाएगा। रबी फसलों के लिए कुल प्रीमियम राशि का डेढ़ प्रतिशत किसान द्वारा वहन किया जाएगा और यदि वार्षिक वाणिज्यिक फसल है या बागवानी फसल है तब इसमें कुल प्रीमियम राशि का पाँच प्रतिशत किसान द्वारा वहन किया जाएगा। बाकी की जो राशि है यानी कि शेष प्रीमियम जो है इसका भुगतान सरकार द्वारा किया जाएगा। अगली जानकारी है बेस्ट टूरिज्म विलेज प्रतियोगिता 2024। भारत सरकार का पर्यटन मंत्रालय इस प्रतियोगिता का आयोजन कर रहा है, जिसका उद्देश्य क्या है? ग्रामीण क्षेत्र में पर्यटन को बढ़ावा देना और स्थानीय स्तर पर रोजगार के अवसर सृजित करना। अब इसके लिए आ, पात्र कौन है, कौन से गांव या ग्रामीण क्षेत्र इसके लिए पात्र होंगे? पात्रता के लिए कंडीशन क्या है? पच्चीस हजार से कम आबादी वाले ग्रामीण क्षेत्र जहां पर्यटकों का आवागमन है, ऐतिहासिक धरोहर है, हस्तकला, लोक कला, धार्मिक स्थल आदि वहां प्रसिद्ध हैं, ये पर्यटकों को आकर्षित करते हैं, वहां या वो क्षेत्र इसके तहत आवेदन कर सकते हैं, पात्र हैं। इस हेतु भारत सरकार के पर्यटन मंत्रालय की वेबसाइट पर इकतीस दिसंबर तक आवेदन किया जा सकता है। इसमें नौ श्रेणियों में पंजीकरण करा सकते हैं। कौन-कौन सी नौ श्रेणियां हैं उनके नाम लिखे हुए हैं। Heritage, agro, craft, responsible adventure, community based और इसके अलावा स्पिरिचुअल, वेलनेस और वाइब्रेंट विलेज। वर्ष 2023 में राजस्थान के दो गांवों को इस प्रतियोगिता में पुरस्कार मिला था। इन दो गांवों के नाम हैं उदयपुर जिले का मेनार और धौलपुर जिले का नौरंगाबाद। इनको राष्ट्रीय स्तर पर सम्मानित किया गया। अगली जानकारी है रणकपुर फेस्टिवल 2023, जो कि 21 व 22 दिसंबर 2023 को आयोजित किया जा रहा है। कहां पर? पाली जिले के रणकपुर जैन मंदिर में इसका आयोजन किया जाएगा। आयोजक कौन है? राजस्थान सरकार का पर्यटन विभाग और पाली का स्थानीय जिला प्रशासन इसका आयोजन संयुक्त रूप से करेगा, जिसका उद्देश्य क्या है? राजस्थान की जो स्थानीय कला, संस्कृति एवं विरासत है उसको वैश्विक पटल पर रखना तथा पर्यटन के माध्यम से राजस्थान की अर्थव्यवस्था को गति प्रदान करना, यानी कि रोजगार के अवसर भी उसमें शामिल है। आज का अभ्यास प्रश्न, प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना के अंतर्गत खरीफ तथा रबी फसलों हेतु किसान द्वारा देय प्रीमियम राशि क्रमशः कितने प्रतिशत है? खरीफ के लिए कितनी है और रबी फसल के लिए कितनी है, ये पूछा गया है। आपके ऑप्शन है दो प्रतिशत और डेढ़ प्रतिशत, डेढ़ या दो, पांच या दो, दो या पांच। क्या होगा इसका सही उत्तर वो आप बताएं कमेंट्स में। आप मिलते हैं कल अगली न्यूज के साथ अगली क्लास में। धन्यवाद।